अभी क्लासेस में आपका स्वागत है और मैं अजीत कुमार आज आप सभी के समक्षिदासवी के भूगोल का एक नया वीडियो ले कराया हूँ और ये भूगोल के लिए सातवा अध्याय रहेगा इस अध्याय में हम लोग समझेंगे कि राष्टिय अर्थेववस्था की जीवन रेखाय कहे जाने वाले परिवहां तंत्र और संचार सेवाएं किस परकार से भारत के लिए बहुत जाता उपयोगी है और भारत में कौन-कौन से परिवहां तंत्र के साधन महजूद है और उन परिवहां तंत्र के साधन क्या हमारे लिए उपयोगी है और फिर हम लोग समझेंगे कि इन सभी छेत्रों में से कौन से छेत्र ऐसा है जिनका विकास आवस्यक है ताकि इसमें रोजगार का स्रिजन हो सके चुकि परिवहां तंत्र और संचार सेवाएं अर्थेववस्था म किसी भी बोट से कर रहे हैं आपके बोट में अंसियाटी बुक शलती है यहाँ पूरा वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा उपयोगी है इस वीडियो का आप पूरा देखें क्योंकि मैंने पूरा अध्याय एक ही वीडियो में समाप्त कर दिया है फूल चैप्टर इन वन वीडियो इसके लिए आपको पार्ट वन पार्ट टू ढूड़ने का जरूरत नहीं पड़ेगा तो इस वीडियो को अंतर तक जरूर देखें तो हाई अब हम लोग समझते हैं राश्ट्रिय अर्थेववस्ता की जीवन रेखा पूरी परकिरिया है या परिवाहन पर आधा हैं आपूर्ती अस्थानों से मांग अस्थानों तक ले जाने है तुही परिवाहन क्या है आवस्यक है अब एक कलपना कीजिए कि एक चीनी मिल की कलपना कीजिए इस चीनी मिल को किस चीज की जरूरत है किस चीज की आपूर्ती करना होगा इसके लिए हमें चाहिए गन्ना क क्या है चीनी मिल की मांग है यह मांग वस्तू है अब इसे गन्य के खेट से चीनी मिल तक पहुचाने के लिए हमें किसकी जरुरत पड़ेगी परिवाहन की जरुरत पड़ेगी तो इस परकार से परिवाहन क्या हो जाता है आवस्यक हो जाता है हमारे आधूनिक जीवन में अब जो व्यक्ति जो व्यक्ति क्या करता है उत्पाद को परिवाहन द्वारा उपभोगताओं तक पहुचाता है उन्हें वैपारी कहा जाता है वस्तुओं तथा सेवाओं का लाना ले जाना पृत पत्वी के तीन महतंप Он, च्छेत्रों पर क्या जाते हैं? या तो उसे अस्थल के भागों में किया जाएगा, या तो जल के द्वारा क्या जाएगा, या तो वायू के द्वारा क्या जाएगा? चुकि इनका तीन भाग है, इसी आधार पर हम लोग परिवाहन को भी तीन भागों में बाटते हैं अस्थल परिवाहन, जल परिवाहन और वायू परिवाहन तो ये परिवाहन के साधन है और इनहीं का अध्यन हमी सध्या में करने वाले बहुत समय पहले कि अगर बात करें तो बहुत समय तक व्यपार तथा परिवहन सुविधा एक सीमी छेतर तक था तो सीमी छेतर तक होने के कारण ये जो सुविधाएं थे बहुती कम लोगों के पहुँच में थे लेकिन हम सभी जानते हैं कि विज्ञान ने तरकी करी प्रधागे की यानि कि उध्योगों में नए ने विकास हुए और इन दोनों के विकास के साथ क्या हुआ वैपार भी बढ़ा और परिवहन भी बहुती तेजी से विस्तरित होने लगा और इसकी विस्तरित विर्दी वोथी तेज चलने वाली यानि कि तिव्रगती वाले परिवहन हमारे समप्छ मवजूद है और इन सब के कारण पूरा संसार जो है एक बड़े गाउं में तबदील हो गया है इसका अर्थ यहा है कि जो परिवहन के साधन है वो इतने तेज हो गए हैं इतने उन्नत हो गए ह कि आप दुनिया में कहीं भी कभी भी किसी भी समय ट्रैवल कर सकते हैं परिवहन का यह विकास ना केवल परिवहन में ही हुआ है बलकि संचार के साधनों के विकास में सहायता पहुचाया है जिसके चलते संचार सेवाएं भी बहुत ही तेजी से विकास हो पाया है इसलिए परिवाहन और संचार व वैपार ये तीनों जो है एक दूसरे के पूरक है अगर परिवाहन ने होगा तो वैपार ने होगा और वैपार ने होगा तो संचार सुविधाओं का परियोग कुन करेगा और संचार सुविधाओं का परियोग ने होगा तो परिवाहन का परियोग भ लोग समझेंगे कि आधूनिक संचार तथा परिवाहन के साधन क्या है और ये हमारे देश और इसकी आधूनिक अर्थे विवस्ता को कैसे संचालित करते हैं किस परकार से चलाते हैं तो एक बार हम लोग सौट में देख लेते हैं कि परिवाहन के साधन कितने होते हैं, हम सभी जानते हैं परिवाहन को अस्थल भागों, जल भागों और वायू छेतरों में चलाया जा सकता है, यानि कि परिवाहन के तीन भाग हैं, यह तीन परकार हैं, अस्थल भाग के भी तीन परकार हैं, पहला है सडक परिवाहन, दूसरा ह रेल परिवान और तीसरा है पाइप लाइन परिवान जल परिवान दो तरह के होते हैं आंत्रिक जल परिवान यानि कि देश के अंदर ही अंदर हमारे भारत में बहुत सारी नदिया मौझूत है जैसे गंगा यमूना ब्रहंपुत्र गौदावरी कावेरी कृष्णा तो इन नदियों के सहारे नाव का परियोग करके हम लोग एक अस्तान से दूसरी अस्तान पर जा सकते हैं और यह सस्ता और सुलव विवस्ता होती है तो इस परकार से आंत्रिक जल परिवान का परियोग होता है और अगर हमें अंतराश्ट्री अस्तर पर एक देश से दूसरी देश वायू परिवहान में पहला आता है घरेलू विमान सेवा यानि कि देश के अंदर ही अंदर और दूसरा है अंतराश्ट्रिय विमान सेवा यानि कि एक देश से दूसरे देश का आना जाना घरेलू विमान सेवा दो तरीके से होती है पहली जो तरीका है वह सारवजनिक छेतर क परियोग करके और दूसरा जो वह नीजी विमान का परियोग करके तो इस परकार से ये परिवाहन के साधन है और इनी के साथ हम लोग लास्ट में संचार का भी अध्यन करेंगे तो इस परकार से ये था मुख्य सार आप इसे लिख सकते हैं बहतर तरीके से और बहतर तरीके से याद कर सकते हैं आएए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं परिवहन के विशे में और सबसे पहले बात करेंगे अस्थल परिवहन और अस्थल परिवहन का पहला भाग था सडक परिवहन तो सडक परिवहन के कुछ मुख्यतत भारत के विशे में भारत विश्व के सरवाधि सड़क जाल वाला देशों में से एक है यानि कि दुनिया में अगर कहीं सबसे अधीक सड़क है तो भारत भी उसमें से एक देश है यहाँ पर लगबग 54.7 लाख किलोमेटर लंबी सड़के हैं भारत में सड़क परिवहन रेल परिवहन से पहले परारंब हुआ है और निर्मा में निर्मान निर्मान तथा व्यवस्था के दृष्टी से सड़क परिवहन सुवीधा जनक है रेल परिवहन की अपेक्षा है अब सड़क परिवहन के विशे में कुछ और चीज़े जान लेते हैं कि यह किस परकार से सड़क परिवहन जो है वह रेल परिवहन से अलग है और रेल परिवहन से अच्छा साधन है, यह परिच्छा में आता है, तो निम्न कारणों से यह अलग है, सबसे पहले कि रेलवे लाइन की अपेच्छा सडकों की निर्मान लागत बहुत ही कम है, जितना लागत रेलवे लाइन बिचाने में लग जाता है, उससे कही कम पैसों म या उबर खावर जगाओं जैसे कि जारकंड की बात करें पहाडी छेत्र या फिर और कोई ऐसा छेत्र है जहां पर बहुत सारे जंगल है या फिर उबर खावर छेत्र है तो उस छेत्रों में भी क्या किया सकता है सडके बनाई जा सकती है अधीक ढाल अगर कहीं अधीक ढाल है जैसे हिमाले का छेत्र या फिर पहाडी छेत्रों उन छेत्रों में भी सडकों का निर्मान किया जा सकता है कम वेक्तियों के लिए अगर कहीं कम वेक्ति निवास करता है या फिर कम दूरी तै करना है कम वस्तूओं के परिवान के लिए सडके बनाई जा सकती है लेकिन रेलवे का निर्मान तभी होगा जब बहुत सारे वेक्तियों की जुरुरत होगी अब सड़क जो है वो आपके घर तक आपको पहुचा सकती है जबकि रेलवे घर तक नहीं पहुचाएगी केवल इस्टेशन तक छोड़ीगी तो इस परकार से जो सड़क परिवाहन है वो घर-घर सेवाय है तथा समान चड़ाने उतारने की लागत भी क्या होती है पेक्षाक्रिद बहुत ही काम होती है सड़क परिवाहन अन्य परिवाहन सादुनों के उप्योग में एक कड़ी के रूप में भी कारिया करता है अब एक चीज़ कलपना किजिए अगर सड़क परिवाहन नहीं रहेगा तो आप railway station कैसे पहुँचेगा या फिर अगर आप कैसे हैं एरपोर्ट जाना चाहते हैं तो वहाँ भी कैसे जाईएगा या फिर कहीं कैसे हैं समुद्री पतनों पर पहुँचना है तो वहाँ पर कैसे जाईएगा तो इस परकार से जो सड़क है वह अन्य परिवाहन को जोडने का विकार्य करता है तो यह था सड़क परिवाहन के विश्चे में और हम लग समझे कि किस परकार से यह रेल परिवाहन से अलग था अब भारत के अगर बात करें तो भारत में सड़कों की चमता के आधार पर इनको छे वर्गों में बाटा गया है फेल जो वर्ग है उसको बोलते है स्वरनिम चतर्भुज महाराजमारग्ग एंगलिस मेंitel गोर्डन-कौर्डिली-लेटरल शूपर हाईवे दूसरा है राश्ट्रिय राजमार्ग नेशनल हाइवे राज्य राजमार्ग स्टेट हाइवे इसके निम्न में आता है जीला मार्ग फिर अन्ने सडके आती है और अंत में जो आती है सीमान सडके तो यह था छे परकार सडकों की जो भारत में तो आईए इनके विशे में थोड़ा डेटील से अध्यान करें कि स्वर्निम चतरबूज आखिरकार है क्या और इसके क्या कार्य है अगर स्वर्निम चतरबूज महाराजमार की बात करें तो भारत सरकार ने दिल्ली, कॉलकता, चैननाई, मुंबई यह जो बड़ी-बड़े सहर है, इनको जोडने के लिए छे लैन वाली यानि कि छे लाइन वाली बहुत बड़ी सडकों का निर्मान करवाया यानि कि महाराजमारगों की सडक परियोजना प्रारम की और इसके तहट इन सभी बड़े-बड़े सहरों को आपस में कम दूरी के साथ जोड़ दिया गया और इसके तहट दो गलियारों का निर्मान के आगया पहला जो गलियारा है उत्तर दक्षिन गलियारा हम इसे मांचितर में दिखाएंगे दूसरा जो गलियारा है वह पूरव पस्षिम गलियारा हम सभी जानते हैं कि भारत के उत्तर में जम्मु कस्मिर यानि की स्री नगर है कह सकते हैं और दक्षिन में कन्या कुमारी तो यह जो पस्यम तक की दूरी को कम करने के लिए असम जो सिल्चर से प्रारम होता है और गुजरात में पूरबंदर तक खत्म होती है यह पूरा पस्यम गल्यारा का निर्मान करवाया तो इस प्रकार से दो गल्यारा निर्मान हुआ अब इसका परमुक उद्देश हम लोग जानते हैं जो मेगा सीटी है यानि की जो मेगा सीटी होते हैं उनके मध्य दूरी व परिवहन के समय को कम करने के लिए यहाँ राजमार्ग परियोजना भारत के राष्ट्रिय राजमार्ग प्राधिकरन के अधिकार छेत्र cog यही करते हैं अब आईए हम लोग बात करते हैं राश्ट्रिये राजमार्ग के विसे में राश्ट्रिये राजमार्ग देश के दूरस्त भागो यानि कि देश में वैसे अस्थान जो बहुत ही दूर-दूर है उनको जोडने का काम करते हैं यह प्रात्मिक सडक तंत्र है जिसका निर्मान वह रख रखाओ केंद्रिये लोक निर्मान विभाग CPWD के अधिकार छेतर में है अनेक प्रमुख राश्ट्रिये राजमार्ग उत्तर से दक्षिन तथा पूरब से पस्चिम दिशाओं में फैले हैं बहुत सारे बहुत सारे जो राश्ट्रिये राजमार्ग है अनेक सकते हैं देश के दूरस्त छेतर हैं उनके बीच की दूरी कम हो सकी दिल्ली वह अमरित सर के बीच में एक बहुत ही एतिहासिक के सड़क है और इस एतिहासिक सड़क का नाम है सेरसा सूरी मार्ग और यह राश्ट्रिये राजमार्ग संख्या एक है तो जो भी राश्ट्रिय राश्टिया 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 रा अभी राज में आप निवास करते हैं उसकी राज़धानी है जैसे गोता है तो जहारखंड की राज़धानी राची है तो राज़धानी को बाकी जीलों या मुख्यालायों से जोडने वाली सडके जो खती है राज मार्ग कहलाती है राज्य तथा केंद्र सासित छेत्रों में इनकी विवस्था तथा निर्मान का दाईत्व सारवजनिक निर्मान विभाग P.W.D. का होता है अब आता जीला मार्ग तो सड़के जीला के विविन प्रशासनिक केंद्रों को जीला मुख्याले से जोडने का काम करता है यानि कि ज प्रशासनिक केंद्र है उसको जोडने का काम करता है और वह सड़क क्या कालाता है जीला मार्ग क्यालाता है इन सड़कों की विवस्था का उत्तरदाइत वो कौन करते हैं जीला परिसद करते हैं यानि कि जीला परिसद ही इन सड़कों का रख रखाव एवं बनाने की प्रक सहरों से जोड़ती है यानि कि ग्रामीन छेत्र में निर्मित सड़के या फिर गाउं को सहर से जोड़ने वाली जो सड़के होती है वो अन्य सड़कों में आती है परधान मंत्री ग्रामीन सड़क योजना के तहट यानि प्रियोजना के तहट जो सड़क का विकास है वह बहु कि जिसमें देश के परते गाउं को प्रमुक्स हरों से पक्की सड़कों के तहत ही जोड़ना है ऐसा नहीं केवल कच्ची सड़कों के तहत जोड़ना है और पक्की सड़क क्या होते हैं वे सड़क जो वर्स भर वहान चल सके यानि कि कभी गर्मी वर्सा जो भी मौसम हो कभी य सडके जो होती हुआ खराब नहीं होगी अब आई हम लोग अंतिम कह सकते बात करते हैं सडक के विसे मुरुआ है सीमांत सडक यह क्या होता है तो जितने भी सडक अभी हम लोग पढ़े इसके अलावे भारत सरकार प्राधिकरन की अधीन सीमा सडक संगठन है जो देश के सीमां चेत्रों में सडकों का निर्मान वह उनकी देखरेक करता है और ऐसे ही सडकों को सीमांत सडक क्या थे यहां संगठन 1960 में बनाया गया जिसका कार है उत्तर तथा उत्तर पूर्वी चेत्रों में सामारिक महत्व माफ कीजिए यहां सामाजिक होगा सामाजिक महत्व की सडकों का विकास करना है अब ये सिमान सडख होता क्या है तो हम सभी जानते है कुछ ऐसे चहतर जो बहुती ज्यादा दुरगम है जैसा कि आप फोटो में देख सकते हैं इन चहतरों में सडख बनाना बहुती बड़ा मुश्किल कारे होता है और अगर इन छेत्रों में सड़क नहीं बनता है तो भारत का एक अंग या कुछ भाग हमसे छूट जाएगा اور ऐसे में उन छेत्रों को जोडने के लिए हमें इन छेत्रों में सड़क बनाना आवज सेखें और ऐसे दुरगन चेत्रों में, जहां पर जाना ओसंभव लगता है, ऐसे चेत्रों में सिमान्त सडकों के निर्मान के चलते अभी ग्यम्यता बढ़ी आये, यानि कि वहां पर जाना लोग पसंद करने लगें, तथा इन चेत्रों के आर्थिक विकास में भी सहायता पहुचा ह तो यह था क्या, सिमान्त सडकों के विसे में, तो इन सडकों के विसे में जाने के वाद आप थोड़ी और जानकारी ले देते हैं, कि परियुक्त पदार्थ के आधार पर, यानि कि सडक जो बनता है, तो उसमें सडक बनाने में मेटरियल का यूज होता है, तो पदार्थ के पर सड़के जो होती है दो तरह के होता है पहला जो सड़क होता है वह कच्ची सड़क होता है जिसमें किसी भी परकार के कह सकते हैं मेटरियल का परियोग नहीं किया जाता है केवल रास्ता होता है और जो दूसरा होता है वह पक्की सड़क होता है यानि कि परियुक्त पदार्थ के अदार पर सड़क दो परकार के होते हैं पक्की सड़क के अगर बात करें तो यह सिमेंट और कंक्रीट यह तारकोल के द्वार निर्वित होती है और यह जो है 12-18 सड़के होती है यानि कि इसमें वर्सा भर यानि साल भर आप इसमें आवा गमन कर सकते हैं लेकिन कच्छी सड़क के अगर बात करें तो वर्सा रितु में यह सड़क बिल्कुल बेकार हो जाती है अनुपयोगी हो जाती है वैसे ऐसा नहीं लोग ठोड़ा इसको मानचित्र में देख लेते हैं कि वो सभी छेत्र कहां पर है अगर स्वर्निम चत्रभूज की बात करें तो यहां पर एक चत्रभूज सब्द आ रहा है और गनित में चत्रभूज का अर्थ होता है चार भूजा वाला तो आप मानचित्र में देख सकते कि एक ऐसा रास्ता है जो चत्रभूच का निर्मान करता है और इसी रास्ते को स्वर्निम चत्रभूच के नाम से जाना जाता है और इसके अलावे जो गलियारा इसके तहट जो निर्मान हुआ था वो आप देख सकते हैं ये था पूरब से पस्चिम वाली गलियारा और ये बाश्टियराजमार्ग का नमांकन क्या गया है,चीए सख्ते हैं संख्या सहीद, तो यह था सडख, अभा इह हम लोग बात करते, रेल परिवहन के विशे में, रेल परिवाहन की अगर बात करें तो भारत में रेल परिवाहन वस्तूओं तथा यात्रियों के परिवाहन का प्रमुक सादन है रेल परिवाहन अनेक कारियों में सायक है, जैसे वेपार में सायक है, लोग घूमने के लिए जाते एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर बहुत बढ़ी दूरी तै करते हैं, तो भरमन के लिए या तिर्थ यात्राओं के लिए वे बहुत ही लंबी दूरी तक सामान वा प्रिवाहन के लिए रेल परिवाहन बहुत जादा उपयोगी है एक पर्मुक परिवाहन साधन के अतरीक्त पिछले 150 वर्सों से भी अधिक समय से भारतीय रेल एक महतंपून समनवयक के रूप में भी जान आती है यानि कि 150 वर्स से भी जादे समय तक भारतीय रेल हमारे व्यवस्था में भी महतमपून योगदान देते हैं, देश के जितने भी उद्योग हैं, उनको कच्चा माल ले आने, उनके लिए जो आपूर्ती होती है, इंधन की, उन सभी चीजों की आपूर्ती कौन करते हैं, रेल परिवान करते हैं, और रेल परिवान के तहत क्रीसी में भी बहुती बड़ी विर्दी हुए और इन तीनों को बहुती तिवर गती से विकास मिला है और इन सब के लिए उत्तरदाई कौन होता है रेलवे परिवाहन तो ये था रेल परिवाहन अब रेल परिवाहन के विशे में अन्य बातों को थोड़ा समझते हैं कि रेल परिवाहन जो है उसको बहुत सारे ऐसे कारक है जो परिवाहन को परभावित कर रहे हैं वितरन यानि कि उसको बड़ा होने में जो पहला कारण है वह भू आकिरती और दूसरा है आर्थिक और तीसरा है प्रशाशन किये कारक अगर भू आकिरती के बिसे में बात किया जाएं भारत में ब रेलवे का निर्मान किया ही नहीं जा सकता है यह वहाँ पर रेलवे का निर्मान करना बहुत ही कठीन है यह वहाँ पर बहुत ही ज्यादा लागत लगता है क्योंकि पहाड़ी छेत्र है पहाड़ को काटना जंगलों को काटना यह सारी चीजे आप दाएं हैं जो प्रभावित करती है तो इस परकार से भारत की जो भू आकिरती है इसके चलते रेलवे का वेस्तार कम हो पा रहा है रेलवे के विकास में अगर विकास करना होगा और तते धीक पैसे के निवेस करना होगा तो इस परकार से आर्थिक कारक भी दूसरा बहुती महतंपून कारक है और जो सासक वह भी इसकी विकास पर ज्जादा ध्यान नहीं देता है तो इस परकार से railway के विकास में जो सासक है उसका भी महतमपून योगदान होता है तो ये वो तीन कारक है जो railway के विकास को प्रभाभित करता है अब आये railway से जुडए कुछ महतमपून तथियों के विशे में बात करें कुछ वर्ष पहले भारत के महतंपून आर्थिक छेत्रक में पस्मी तठ के साथ कौंकन रेलवे के विकास हुआ यानि कि जो पस्मी तठ है उनके साथ साथ कौंकन के छेत्र में भी रेलवे का विकास हुआ इससे क्या हुआ इसे यात्री वा वस्तुओं के आवागमन में सुविधा जनक हो गया है तो इस परकारच में लोग देखते हैं कि रेलवे का जब विकास होता है तो वस्तुओं वा यात्रियों का आवागमन सुविधा जनक हो जाता है परंतो इसके विकास में बहुत सारी अड़चने आती है समने यदपी ओसंख्य समस्याएं भी होई क्योंकि यह जो छेत्र है जिसकी बात कर रहे हैं पस्चिमी घाट और कौनकन छेत्र यहाँ पर भूवस खलन होता है और बहुत सारी अन्य समस्याएं होती है जैसे की बहुत सारा ऐसा छेत्र होता जहाँ पर ट्रैक जो हता है वह धस जनले लगता है तो इस प्रकार से इन समस्याओं के बावजूद भी यहाँ पर रेलवे का विकास हुआ और इन समस्याओं के चलते यहाँ पर आर्थिक प्रहार होता है जिसके चलते बहुत सारी हानियां होती है और इतना ही नहीं आज अगर अर्थेविवस्था में परिवहन की बात करें तो अन्य परिवहन साधनों के अपेक्षा रेल परिवहन परमुक साधन हो गया है और भारत आर्थेववस्ता में रेल परिवान का बहुत ही बड़ा योगतान है लेकिन फिर भी रेल परिवान बहुत सारे समस्याओं से जूज रहा है अभी भी बहुत सारे समस्याओं से रेलवे परिवान मोक्त नहीं गुए सबसे पहली और एहम जो है बिना टिकट यात्रा करना करते हैं उन वेक्तियों की विसे में बात कर रहे हैं जो यात्रा करता है लेकिन वह बिना टिकट का यात्रा करता है तो ऐसे में उन रेलवे को बहुत ही बड़ा नुकसान होता है और बहुत बार रेल की संपती को हानी की जाती है या उनको चोरी की जाती है और इन समस्याओं स से भी रेल पूरी समाप्त नहीं हुआ और यह सारी जो हानिया हो रही है और जंजीर खिचना जो बहुत ही महतंपून मुद्दा है बहुत बार यात्री क्या करते हैं कई भी जहां पर उनको उतरना है अनावस्यक रूप से जंजीर को पाया है तो हमें सयोग करना चाहिए इन समस्याओं से निप्टने के लिए ताकि इनका जादा से जादा विकास हो सके और अर्थे ववस्ता में अत्यधीक महतंपून योगदान दे सके पाइपलाइन परिवान पाइपलाइन परिवान होता क्या है सबसे पहले पाइपलाइन का परियोग हम लोग सहरों एवं उध्योगों में पानी पहुचाने के ले करते थे लेकिन आज इसका परियोग हम लोग अन्य छेत्रक में कर रहे हैं जो ब पहुँचाया जाता है या फिर उर्वरक कारखानों में बड़े ताप विदूत गरी तक इनको पहुचाया जाता है तो इन सभी छेत्रकों तरल अवस्था में बदला जा सकते हैं तो ठोस को हम लोग तरल अवस्था में बदल देते हैं और इसको बदलने के बाद इसको पाइप के द्वारा हम इसको अपने अस्थान तक पहुचा देते हैं जहां तक इसे पहुचाना है तो इस परकार से पाइप लाइन परिवान का परियोग क्या यात हैं सुदूर आंत्रिक भागों में इस्तित सौधन सालाएं जैसे कि बरोनी मतूरा पानीपत तता गैस पर आधारित उर्वरक कारखानों की अस्थापनाएं पाइप लाइनों के जाल के कारण ही संभब हो पाया यानि कि जो सौधन सालाएं या फैक्टरिय या उद्योग बहुत ही दूर है वहां तक पहुचाने में कौन उपयोगी है पाइप लाइन परिवाहन अब चीज पाइप लाइन के विश्य में यह है कि पाइप लाइन को बिचाने में बहुत ही जादा लागत लगता है लेकिन प्रारामभिक लागत तो अधिक है यानि कि पहले तो अधिक खर्श लगता है लेकिन इसको चलाने में जिसको रनिंग कह सकते हैं रनिंग चलाने का जो ल बखुद आपको केवल तरला वस्था में डाल करके इसको प्रभावित कर देना है तो इस परकार से pipeline में प्रारंबिक लागत तो अधीक है लेकिन इसे running लागत जो है वह बहुत ही कम है वहनांतर देरी जो अगर हम किसी वस्थू को वहन के द्वारा एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर जाएं तो उसमें बहुत ही जादा देरी होती है उसके बाद हो सकता है बीच में कुछ हानिया हो जाएं तो इस परकार से वहनांतर देरी या होने वाली हानिया जो होती है व भारत में तीन प्रमुख पाइप लाइन परिवान के जाल है पहला जो है वह असम के तेल छेत्रों से गुवा हटी बरोनी वह इलहाबाद के रास्ते होते हुए कानपूर तक जाती है यानि कि असम से कहां तक जाती है कानपूर और कानपूर अवस्तित है उत्तर परदेश में असम से उत्तर परदेश तक की दूरी तै करता है इसके बीच में ये गुवाहटी बरोनी इलहाबाद के रास्तों से होते वे जाता है अब चुकी ये अगर इस तरह से ट्रेवल कर रहे हैं तो इसकी कुछ साखाएं अन्य छेत्रों में भी चली जाती है और वहाँ पर भी इसका उपियों कया जाता है तो इसकी दो साखा है एक साखा जो है वह बरोनी से राजबंध होकर हल दिया जाती है दूसरी अगर बात करें तो दूसरी राजबंध से मौरी गराम तक होते वे गुवाहटी से सीली गुडि तक जाती है तो इस परकार से इसकी दो साखा है जो दोनों ही अलग-अलग छेतरों में विस्तुरीत है अब जो दूसरा पाइपलाइन जाल है वह है गुजरात से जाकर के पंजाब तक तो गुजरात में सलाया से वीरम गाउं, मतुरा, दिल्ली, सुनी पत के रास्ते से होते हुए वह पं कोयेली को चक्सु व अन्यस्थानों से जोड़ती है तो इस परकार से यह था दूसरी पाइपलाइन का जाल, अंति में गैस पाइपलाइन, और यह जो गैस पाइपलाइन यह गुजरात से परारंब होती है ूटर परदेश तक जाती है लेकिन गुजरात से परारंब और उत्तर परदेश तक जाती है लेकिन गुजरात से प्रारम काहत होती है ये हजीरा से प्रारम होती है और उत्तर परदेश में जगदीश पूर से जाकर के मिलती है लेकिन बीच में ये मद्य परदेश के विजे नगर के रास्ते से होकर के जाती है इसके एक साखा जो है वराजास्थान में कोटा तथा उत्तर परदेश में साजहांपुर जो बबराला वर अन्य स्थानों पर जाती है तो इस परकार से ये था पाइप लाइन परिवाहन और इस पाइप लाइन परिवाहन के जाल को आप इस महानचित्र में देख सकते हैं बहतर तरीके से तो आई हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं अन्य परिवाहन को तो अब बात करते हैं जल परिवाहन के बिसेम जल परिवाहन भी बहुत ही महतमपून परिवाहन है भारत के लोग आज से नहीं बलकि प्राचीन काल से ही जल परिवाहन का अपयोग समुद्री यात्रा के दोरान करते थे इसके नाविक दूर तथा पास के चेत्रों में भारतिय संस्कृति वह व्यपार को सेलाया है तो इस परकार से जल परिवहान के विशे में यह था अब जल परिवहान के विशे में कुछ मुख्य तत हिया है कि जल परिवहान जो है परिवहान का सबसे सस्ता हमादमों में उरजासक्चम हैं तता परियावरन के अनुकूल है अगर भारत की बात करें तो भारत में अंतह अस्थलिये 9 संचालन यानि की देश के अंदर 9 संचालन जलमार्क की बात करें तो pemach are would pay youAAAA जोग्दर on 5500 खिलोमेटर लंबा है यानि की इतना दूरी आप नौ संचालन के द्वारा कर सकते हैं और इस में से केवल 5685 किलोमेटर की दूरी जो है वह मसीन के द्वारा यानि की मसीन कृत नौकाओं द्वारा किया जाता है बांकी जो है बिना मसीन द्वारा किया जाता है तो इस परकार से जिसमें मसीन का परियोग किया जाता के अनुकूल परिवहन है आए जल परिवहन के विशे में कुछ अन्य तत्यों के विशे में जाने तो भारत में कुछ ऐसे जलमार्ग है जिसको राष्ट्रिय जलमार्ग घोसित किया गया है जैसे कि एक नंबर में है हल्दिया तथा इलहाबाद के मद्य जो गंगा नदी के द वह सदिया वह धुबरी के मद्ध है और इसकी लंबाई है 891 किलोमेटर और यह जो है वह बरहमपुत्र नदी में मजूद है अगला जो है वह केरल के पस्मी तटिये छेत्र जो नहर है उन छेत्रों में है और यह कोटम पूरम से कोलम तक उद्योग मंडल तथा चमपा कारा न नहरों में इस्तित है जिसकी कुल लंबाई है 205 किलोमेटर और यह जो जलमार्ग संकिया तीन है अगला है काकी नाड़ा और पुद्दु चेरी नहर के में इस्तित इस्ट्रेच के साथ साथ गौदावरी और कृष्णा नदी के विशेश विस्तार यानि कि इन छेत्रों को भी अगर मिला लिया जाए तो इसकी कुल लंबाई 1078 किलोमेटर हो जाएगा और यह जो है राष्ट्रिय जलमार्ग संकिया चार है और अंति में माताई नदी के महजूद जो महा नदी के डेल्टा चैनल को जोड़ती है बरहमपुत्र नदी के साथ और पूर्वी तटिये नारों के साथ और इन सब को मिला करके या फिर कह सकते हैं कि बरहमपुत्र नदी में जो विशेश विस्तार है इसको बोलते हैं राष्ट्रिय जलमार्ग संकिया पांच और इसकी कुल लंबाई 588 किलोमेटर है यानि कि यह जो करम है वह घटते करम में है जो सबसे उपर है वह सबसे लंबी जलमार्ग है भारत का और जो सबसे नीचे है वह सबसे छोटी जलमार्ग है भारत का अब इसके अलावे भी कुछ अन्य जलमार्ग भी है जिन पर परिवहन होता है इसमें मांडवी, जुवारी और कंबर जुवा, सुन्दरवन डेल्टा, बराक, केरल और पस्च जाल ये सभी महतंपून अंतर जलमार्ग है इन सब के अतरीक तगर बात करे विदेशी वेपार भारतिय तट पर इस्थीत पतनों के द्वारा किया जाता है चुकि समुद्र का परियोग क्या जा रहा है तो अगर देश में बात करे 95% वेपार जो है या फिर मुद्र प्रमुख विशेस्ताओं के विशे में बात कर लें तो भारत में 7516 चो किलोमेटर लंबी समुद्री तटरेखा है और इस समुद्री तटरेखा में 12 प्रमुख तथा 200 मध्यम वचोटे पतन है ये प्रमुख पतन देश का 95% विदेशी वेपार संचालित करते हैं देश में जितने भी वेपार अधिक्तम वेपार होता है वह इनी पतनों के द्वारा होता है स्वतंतता प्राप्ति के बाद सबसे पहला जो पतन बना था वह था कच्छ में कंडाला और यह सबसे पहला पतन था भारत के लिए कंडाला को दीन दयाल पतन के नाम से भी जाना जाता है औ और यह एक जुआरिये पत्तन है। तो आईए हम लोग पत्तन के विशे में कुछ महतम पून बिंदुओं को विशे में बात करें और कुछ प्रमुख जो पत्तन हैं उसके विशे में बात करते हैं। सबसे पहला है मुंबई विरिहतम पत्तन जिसे प्राकिर्तिक खुले विश्तरित व सुचारू पोता सरय कहा जाता है। और इसका नाम है जवहारलाल नहरू पत्तन है। लोह अयसक की अगर निर्यात की बात करें तो लोह अयसक की निर्यात के संदर्म में मर्मा गाओ पत्तन देश का महतमपून पत्तन है। और एगर चन्नाई की बात करें, तो चन्नाई हमारे देश का सबसे पुराना क्रितरिम पत्तन है, यानि प्राचिनितम क्रितरिम पत्तन है. वैपार की मात्रा तथा लादे गए समान के संदर्म में मुंबाई के बाद चन्नाई के पत्तन का दूसरा अस्थान आता है अन्य जो पत्तन है जैसे की विसाखा पत्नम विसाखा पत्नम अस्थल से घिरा गहरा वो सबसी सुरक्षित पत्तन माना जाता है अगर ओडिसा की बात करें तो ओडिसा में मौझूद भारादवी पतन विसेस्ता लोह आयस्क का निर्यात करता है। कौलकत्ता का जो पतन है वह बढ़ते व्यपार को कम करने के लिए इसके बगल में एक सहायक पतन बनाया गया है और उसका नाम है हल्दिया। तो हमने कुछ प्रमुख पतनों के विसे में बात किया और वो क्यो महतमपून है इसके विसे में बात किये। और उसकी महतता को देखते हुए उसे सुरक्षित बनाने के लिए उसके लिए कौन-कौन से सहायक पतन का विकास किया गया है इनका भी अध्यन किये। अब आईए हम लोग इनको मैप में देखने से पहले वायू परिवहान को भी समझ लेते हैं और दोनों को साथ में मांचित रध्यन करेंगें तो वायू परिवहन की अगर बात करें, तो वायू परिवहन सबसे तिवरतम, यानि कि सबसे जल्दी आराम दायक व प्रतिष्ठित परिवहन साधने, या उन अस्थानों पर भी पहुंच सकता है, जो अती दुरुगम अस्थान है, यानि कि जहां पहुंचना बहुती आसानी से पहुंचा है जा सकते हैं, उचे परवतों को पार कर सकता है, मरु अस्थलों को पार कर सकता है, घने जंगलों, लंब्ये समुद्री रास्तों को बहुती आसानी से पार कर सकते हैं, भारत में वायू परिवहन का राष्ट्रिये करन 1903 में किया गया है, और भारत मे एर इंडिया के अगर बात करें घरेलू व अंतराश्ट्रिये दोनों सेवाए प्रदान करती है और पवन हंस हेलिकॉप्टर लिमिटेट की बात करें तो ये तेल व प्राकिर्तिक गेस आयोक को इसकी अप तटियता संक्रियत संक्रियाओं में तथा औगम यव दुरलब भागों में वैसा छेतर जहां पर नहीं पहुंचा जा सकता है या बहुत ज्यादा दुरलब है जैसे कि उत्तर पुर्वी राज्यों जम्मू कस्मीर हिमाचल परदेश और उत्राखंड के छेतर इन छेतरों में इनके आंतरिक छेतरों में इनके द्वारा ही हेलिकॉप्टर सेवाए उपलब्द करवाया जाता है अब आईए वायू यान परिवहान को मानचितर में देखते हैं तो जैसा कि हमने पहले आपको बताया था वायू हवाई पतन और समुद्री पतन दोनों एक साथ अध्यन कर लेते हैं तो कॉलकत्ता की अगर बात करें तो कॉलकत्ता में यहाँ पर सुबास चंद्र बॉस क्या सकते हैं हवाई पतन है और हल्दिया यहाँ पर कॉलकत्ता पतन तो है यह साथ में इसके बगल में हल्दिया भी है ओडिसा में परादीप समुद्री पतन है और विसाखा पतनम में विसाखा पतनम समुद्री पतन है फिर आता है चन्न लाल नहरू यहाँ पर समुद्री पतन का विकास किया गया है और यहाँ पर आप गुजरात में कंडाला को देख सकते हैं और यह रहा इंद्रा गांधी अंतरष्टी हवाई पतन जो दिल्ली में मौझूद है तो इस प्रकार से कुछ अन्य समुद्री पतन और हवाई पतन इस मांचित्र में दिया गया है आप इसे बहतर तरीके से देख लें अगर कहीं समझ जाए हो तो आप हमें कॉमेंट कर सकते हैं अब आईए हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं संचार सेवाओ के बिसे में जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब मानब पृत्वी में आया तो उन्होंने बिभीन परकार के संचार माध्यमों का पर्योग किया लेकिन अगर आधुनिक समय की बात करें तो आधुनिक समय बहुत ही बदल चुका है और यह बहुत ही तिव्रगती में है आज आप बिभीन दूर संचार तथा जन संचार जैसे की दूरदर्शन, रेडियो, समाचार पत्र, समु या फिर प्रेश, सीनेमा बहुत सारे पर्मुख जो है संचार का परियोग कर सकते हैं जो देश के पर्मुख संचार में से एक है भारत में सबसे बड़ा जो संचार तंत्र है वह है डाक यानि कि भारत का जो डाक सेवा है वह संचार का सबसे बड़ा त उसमें से भारत का डाक संचार भी एक आता है भारत का जो डाक संचार है या पार्शल नीजी पत्र वहवार तथा तार इन सभी चीज को संचालित करता है और इसको दो तरीकों में विवाद करता है जो पहली स्रेनी है पहली स्रेनी में काड वह लिफापा बंद चिठी आता है चुकि यह बहुत ही महतंपून होता है इन्हें पहुचाना बहुत ही जल्दी पहुचाना होता है ऐसे में जो पहली सरेनी की जो क्या सकते हैं डाक से वाय होती है उनको वायू यान द्वारा एक अस्तान से दूसरे अस्तान पर पहुचा आयाता है दूतिय सरेनी में डाक में रजिस्टर पैकेट, किताबे, अखबार तथा मैगजीन सामिले चुकि इनका परियोग कुछ समय बाद भी किया जा सकता है और इसलिए इसे धारा तलिये डाक द्वारा पहुँचाय जाता है तथा इसके लिए अस्थल भाग जल परिवान का भी परियोग किया जाता है अगर बड़े सहरो और नगरों की बात करें तो बड़े सहरो और नगरों में डाक संचार, सिग्रता है तू यानि कि जल्दी पहुँचाने है तू, छे डाक मार्ग बनाया गया है जो पहला है राजधानी मार्क, मेट्रो चैनल, ग्रीन चैनल, वैपार चैनल, भारी चैनल तथा दस्तावेज चैनल तो इस परकार के विभिन परकार के चैनलों का निर्मान किया गया है सहरो व नगरों में जल्दी सिगरता से डाग संचार सेवाओं को पहुचाने के लिए दूर संचार तंतर के अगर बात करें तो दूर संचार में भारत एसिया महादिप का अग्रिनी है यानि कि एसिया महादिप में सबसे आगे भारत है दूरदर्शन की बात करें तो दूरदर्शन देश का राष्ट्रिये समाचार व संदेश का माध्य में तथा विश्व के सबसे बड़े संचार तंतर में से एक है या विबिन आयू वर्ग के वेक्तियों को मनुरंजन ग्यंगन वर्दक वा खेल जगत के समंदित कारिकरम परशारित करता है दूर तरसन तो यह था भारत की संचार सेवाओं के विशे में आये अब संचार सेवाओं से जुड़े कुछ प्रमुख तथ्यों के विशे में विचार करते हैं तो हम सभी जानते हैं सूचना में विकास हुआ संचार छेतर में विकास हुआ और आंत्रिक्ष प्रोधागी के में विकास हुआ इसके चलते नए-नए रडार अस्थापित किये गए और इनके विकास से ही आज क्या हुआ आज नगरिये छेत्रों के अत्रिक्त नाकेवल सहरों में बलकि दो तिहाई से अधीक गउं में भी सुचनाओं के प्रशार के आधार अस्तर से उच अस्तर तक समरिद करने है तू यानि कि आधार अस्तर मतलब की सबसे नीचला अस्तर जो है उससे लेकर गजूच सबसे उचा अस्तर है वहां तक सुधार किया गया और इस सुधार के लिए भारत सरकार ने देश के परतिय गउं में 24 घंटे STD सुविधा प्रबंद किया है पूरे देश बर में STD की दरों को भी नियमित किया है ताकि सभी वेक्ति एक बहतर तरीके से एक दुसरे से संचार सेवाव से जुडा रहे अन्य तत्य भारत में वर्स भर अनेक समाचार पत्र समाईक पत्रिकाएं परकासित की जाती है और ये क्या है ये एक परकार का संचार का भाग है भारत में लगवक एक सो भासाओं तथा बोलियों में जो समाचार पत्र है उसका परकासन क्या जाता है और सबसे अधिक किस भ अंग्रेजी व उर्दू परकासित होने वाले समाचार पत्र का नमरत है भारत में सबसे अधिक सरवाधिक चल चित्रों का भी उत्पादत क्या याता है यानि कि सबसे अधिक फिल्म भी बनता है जो एक परकार का संचार साधन का महतंपून अंग है भारतिय व व विदेशी इसने भी फिल्मे हैं उनको परमानित करने के लिए एक अधिकार केंद्रिये फिल्म परमान बोड जिसे एंगलिस में Central Board of Film Certification कहते हैं इसका अस्थापना किया गया है जो यहां देखरे करता है कि प्रशारित होने वाली फिल्में भारत की नागरिकों के लिए बहतर है या न इसे में अंतराष्ट्रिये वैपार क्या है तो जब राज्यों व देशों में वैक्तियों के बीच वस्तूओं का आधान परदान होता है तो उसे हम वैपार कहते हैं तो हम लोग समझें वैपार क्या होता है वैपार कहां पर होता है बाजार में होता है तो कहता है कि बाजा के मद्य वैपार होता है तो उसे हम अंतराश्ट्रिय वैपार कहते हैं अब दो देश के बीच वैपार किस परकार से होता है समुंद्र के रास्ते हवाई जहाजों के माद्यम से अस्थलिय मार्गों के द्वारा तो यह वह सादन है जिसके द्वारा अंतराश्ट्रिय वैपार संभब है अंतराश्ट्रिये व्यपार समझ लिए तो इनके साथ दो अन्य सब्दाता है अस्थानिये व्यपार और राज्यस्तरिये व्यपार इनको भी समझ लेते हैं तो कहता है कि जब सहरों कसबों वा गाउं में व्यपार होता है तो उसे हम अस्थानिये व्यपार कहते हैं जबकि दो या दो से अधिक राज्यों के मध्य जब व्यपार होता है तब हुमें उन्हें राजी अस्तरिय व्यपार कहते हैं अगर एक देश की अंतराष्ट्रिय व्यपार की प्रगती उसके आर्थिक व्यबब का सूचक है, यानि कि जितना जादा अंतराष्ट्री व्यपार होगा, उस देश का आर्थिक विकास उतना होगा, चुकि यह जो आर्थिक विकास अंतराष्ट्री व्यपार से जुड़ा है इसलिए इसे राष्ट का आर्थिक बैरो मिटर भी कहा जाता है तो अंतराष्टिय व्यपार को क्या कहते हैं आर्थिक बैरो मिटर अब आईए अंतराष्टिय व्यपार के कुछ प्रमुख तद्धियों पर विचार करते हैं सभी देश अंतराष्ट्रिय व्यपार पर निर्वर है यानि कि दुनिया में जितने भी देश हैं सभी देश अंतराष्ट्रिय व्यपार पर निर्वर हैं क्यों क्योंकि संसाधनों की उपलब्दता छेत्रियता है छेत्रिय है इसका मतलब है कि जो भी संसाधन है उसका वित्र अश्टे व्यपार ने होगा तो एक व्यत्ती केवल एक ही वस्तु का अपयोग करता रहा जाएगा और इसलिए आयात और निर्यात दोनों ही महतंपून है और आयात और निर्यात व्यपार का बहुत ही महतंपून घटक है और इसलिए आयात वनिर्यात का अंतर ही किसी देश के व्यपार के संतूलन को निर्धारित करता है अब दो संतूलन से जुड़े सब्दों पर विचार किजिएगा अगर निर्यात मुल्य, आयात मुल्य से अधीक हो जाएगा तो जो व्यपार है वह संतूलन में रहेगा और इसके विप्रीत अगर निर्यात की अपेक्षा अधीक आयात होने लगेगा तो वैपार कैसा हो जाएगा और संतूलित हो जाएगा अगर भारत की बात करें तो भारत में बहुत सारी ऐसे चीज़े है जिसका निर्यात क्या जाता है जैसे की रत्न, जवहरात, रासायन और इससे सम्मंदित उत्पाद या फिर क्रीसी या क्रीसी से सम्मंदित उत्पाद का निर्यात क्या जाता है अब भारत में कुछ चीजों का आयात भी क्या जाता है बहुत सारी ऐसे वस्तुवों का आयात क्या जाता है कच्चा पेट्रोलियम का आयत क्या जाता है तो था विविन परकार के उत्पाद, रत्नव, जवहारात, आधारित, धातू, मसीने, क्रीसी वह अन्य उत्पाद इन सभी चीजों का आयतित भी किया जाता है तो यह था अंतराश्ट्रे वेपार और उससे जुड़े कुछ तत थिया अब आये बात करते हैं पार्यटन के विशे में पार्यटन एक वेपार के रूप में विख्शित हो सकता है भारत ने या अनुभब किया जो पार्यटन उध्योग है बहुत ही महतम पून है और पिछले तीन दसकों में भारत ने इसमें बहुत ही जादा विर्दी कर दिया भारत में बहुत चारे ऐसे लोग हैं जो पार्यटन उध्योग में लगे हुए हैं सनलगन है आप ऐसे कह सकते हैं कि यहाँ पर इनको रोजगार मिल रहा है भारत में 150 लाक से भी अधिक लोग रोजगार यहाँ पर कर रहे हैं और इसके चलते ना केवल भारत में इनको रोजगार मिल रहा है बलकि पार्यटन से राश्ट्रिय एकता को भी परोथसाहान मिलता है राश्ट्रिय एकता बढ़ती है और जो अस्थानिय हस्तकला है और जो संस्कृति है उसको आगे उध्यमों में प्र विरासत को जो समझ मिली है और विक्षित करने में सहायक है कौन जो पर्याटक है वो अगर भारत में विदेशी पर्याटक की बात करें तो हमारी विरासत के पर्याटन परी पर्याटन रोमांच कारी पर्याटन संस्कृतिक पर्याटन चिकित्सा पर्याटन और व्यापारिक प देश के बहुत सारे ऐसे भाग है जहांपर परियतन की अपार संभावनाएं हैं जिनको अविकास करके लोगों को आकर्सित कर सकते हैं और इनके विकास है तू और विविन परकार के परियास किये जा रहें क्योंकि पार्यटन के विकास से नाकेवल विक्ती यहाँ पर आएंगे बलकि राष्ट्रिय एकता को परोथसान मिलेगा और धेर सारे लोगों को रोजकार भी मिलेगा तो ये था आज का वीडियो जिसमें हमने विभीन परकार के परिवहन तंत्रों को समझा और उस्से जुड़े तत्यों पर विचार किये साथ में हमने संचार से वाहों का भी अध्यान किया उमित करते हैं पूरा वीडियो आपको बहतर समझ माया है है तो आप इस चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और वीडियो को भी लाइक करतीजिएगा आप इस तरह के वीडियो के पीडियाफ के लिए अभी क्लासिस को टेलिग्राम में फॉलो करें और मुझसे जुड़े प्रशनल सवालों के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम और फेस्बूक पर फॉलो कर सकते हैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अन्य वीडियो के लिए आप हमारे चैनल पर जुरूर विजिट करें यहाँ पर ही मैं अपना वीडियो समाब्त करता हूँ जय हिंद जय भारत वंदे मात्रम